była कि हलो देर दिस विनान सेंग फोम विश्याकेडमी दोट- Come यंड इन दीस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं हाउड टो सेट टेक्स टो व्र्कली सेंटर इनदीीव जब आपको हर्जंटोले टेक्स सेंटर करना होता है किसी डिव में तो आप text aligned property का use करते हैं css में इसकी value दे देते हैं center लेकिं जब हम बात करते हैं किसी do के अंदर text को vertically center देने की तो there is a trick एचोड़ा सा trick हमने यहां पर लगाना होता है so क्या trick है सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर मैंने simple box insert किया है इसमें text है इसका code देखें तो यहां पर मैंने due class box लिए जो कि obviously यह box है and इसके अंदर paragraph है okay so trick क्या है box के अंदर हम यहां पर due class एको ले लेंगे वर्टिकल जरूरी नहीं है वर्टिकल मैं इसके अंदर इंडिकेट करने के लिए वर्टिकल ले रहा हूं okay and इसके अंदर paragraph लेंगे so हम यहां पर box के अंदर वर्टिकल क्यों ले रहे है मतलब due के अंदर एको due लेने के ज़रूरत क्या है well यही ट्रीक है यहां पर आपको box में display देना है table okay and जो आपने नया due insert के वर्टिकल उसको आपको display देना है table cell okay actually आपने देखा होगा कि हम जब table का इस्तेमाल करते हैं तो किसी cell के अंदर हम टेक्स को वर्टिकल अलाइन middle दे देते हैं और टेक्स जो वह सेंटर माइन रहता है तो हम यहां पर भी वही ट्रीक का इस्तेमाल कर रहे हैं यहां पर हम due से as a table behave करा रहे हैं okay so यहां पर जो parent due है वह as a table behave करेगा and जो वर्टिकल मतलब जो child due है वह as a table cell and table cell के अंदर के जो भी content होगा उससे अब हम यहां पर vertical align middle देरेंगे vertical align is middle okay save and refresh यहां पर text center में आचुका है okay so यहां पर आप कोई भी text आप add करेंगे like this is some extra keywords for example save and refresh and यह center से रहां आप okay so इस तरह आप किसी due के अंदर के text को horizontally and vertically centered कर सकते हैं okay so i hope this trick आपको बसंदा योगी and you are going to use it in your next web design project so keep it up and see you next video with a new trick with a new series with a new video tutorial this is Vinay Singh from wishacademy.com see you next video till then data bye bye and happy coding